Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों आज हम अपनी इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे प्रेजेंट हेड्स के बारे में। तो इंडिया के अंदर 2022 में जनवरी में जितने भी प्रेजेंट हेड्स रहेंगे आज हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये जो टॉपिक होता है मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है आपके एग्जाम के लिए, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस अक्सर आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं हर एक कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Who is the present chief election commissioner of India? तो अभी करंट टाइम में भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुशील चंद्र। तो सुशील चंद्र जो हैं ये करंट टाइम में भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहेंगे और ये क्वेश्चन ज़्यादातर हर एग्जाम में पूछा जाता है, most important most repeated question रहेगा। अगर कुछ और प्रेजेंट हेड्स की बात करी जाए तो बेसिक से हम स्टार्ट करते हैं। प्रेसिडेंट कौन है इंडिया के, तो वो रहेंगे रामनाथ कोविंद। वाइस प्रेसिडेंट कौन है, तो वो रहेंगे वेंकैया नायडू। प्राइम मिनिस्टर हैं नरेंद्र मोदी। चीफ जस्टिस हैं एन वी रामना। लोकसभा के स्पीकर की अगर बात करी जाए तो वो ओम बिरला रहेंगे। आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ओम बिरला जो है ये कौन से नंबर के स्पीकर हैं लोकसभा के, तो आपको ये कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है कि ओम बिरला लोकसभा के कौन से नंबर के स्पीकर हैं। कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल आपसे पूछे जाते हैं तो वो हो जाएंगे जीसी मुर्मू, जिनका पूरा नाम रहेगा गिरीश चंद्र मुर्मू। अटॉर्नी जनरल कौन है, तो के के वेणुगोपाल करंट टाइम में अटॉर्नी जनरल हैं इंडिया के। यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन जिसको कि यूपीएससी के नाम से जाना जाता है उसके चेयरमैन कौन है, तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रदीप कुमार जोशी। तो प्रदीप कुमार जोशी जो है ये अप्रैल 2022 तक यूपीएससी के चेयरमैन रहेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who is the new chairperson of the Railway Board of India appointed on 1 January 2022? तो गिवन ऑप्शंस में से कौन रहेंगे railway बोर्ड ऑफ इंडिया के चेयरमैन जिनका कार्यकाल स्टार्ट हुआ है 1 जनवरी 2022 से, तो अभी की ही हाल ही की अपॉइंटमेंट रहेगी। तो हमारा आंसर हो जाएगा विनय कुमार त्रिपाठी। विनय कुमार त्रिपाठी को चेयरपर्सन चुना गया है railway बोर्ड ऑफ इंडिया का। जो हमारी current Affair की डेली वीडियोस प्रोवाइड कराई जाती हैं चैनल पे, अगर आप उनको डेली फॉलो करते होंगे तो ये क्वेश्चंस आप इजीली अटेंड कर पाएंगे। अगर कुछ और इससे रिलेटेड अपॉइंटमेंट्स की बात करी जाए तो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर कौन है इंडिया के, तो वो रहेंगे अजीत डोभाल। कैबिनेट सेक्रेटरी कौन है, तो राजीव गाबा रहेंगे। अगर प्राइम, अगर प्राइम मिनिस्टर के प्रिंसिपल सेक्रेटरी की बात करी जाए तो प्रधानमंत्री के प्रिंसिपल सेक्रेटरी कौन है, तो हमारा आंसर होगा प्रमोद कुमार मिश्रा। होम सेक्रेटरी कौन है, तो वो हो जाएंगे अजय कुमार भल्ला। फाइनेंस सेक्रेटरी कौन है, तो टीवी सोमनाथन रहेंगे। जितने भी हमारे कैबिनेट मिनिस्टर्स हैं उनके अंडर ये सब मिनिस्ट्रीज के काम करते हैं सेक्रेटरीज, तो ये आपको ध्यान रखना है, इनका भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल होता है और ये एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। डिफेंस सेक्रेटरी कौन है, तो अजय भल्ला, अजय कुमार रहेंगे। फॉरेन सेक्रेटरी हैं हर्षवर्धन श्रृंगला।
लॉ सेक्रेटरी अगर आपसे पूछा जाए तो अनूप कुमार मेंडिरटा जो हैं ये लॉ सेक्रेटरी हैं इंडिया के। सॉलिसिटर जनरल मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे Tushar Mehta. Chief economic adviser कौन है? तो कृष्ण मूर्ति सुब्रमण्यम करंट टाइम में चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं इंडिया के। अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं STATIC GK TOPICWISE एक ई बुक हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी आपके एग्जाम्स के लिए, क्योंकि इसमें जो हमने टॉपिक्स लिए हैं इन टॉपिक्स से 100% आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हर शिफ्ट में आपको 6 से 7 क्वेश्चन इस ई बुक से मिल जाएंगे। ये ई बुक सिर्फ आपको 69 रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है, इस पर भारी छूट आपको दी जा रही है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप डायरेक्टली डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। और ये हमारी एक जीमेल आईडी है, अगर डाउनलोडिंग में कुछ इशू आता है तो आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Who is the current secretary general of the Rajya Sabha? तो राज्यसभा के करंट टाइम में सेक्रेटरी जनरल कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पीसी मोदी। पीछे ही हमने इस क्वेश्चन को डिस्कस करा था कि पीसी मोदी जो हैं इनको चुना गया है सेक्रेटरी जनरल राज्यसभा का। अगर कुछ और लोकसभा, अगर कुछ और बात करी जाए तो सेक्रेटरी जनरल कौन है लोकसभा के? राज्यसभा के तो पीसी मोदी हो गए, लेकिन लोकसभा के कौन है? तो उत्पल कुमार सिंह जो हैं ये सेक्रेटरी जनरल हैं लोकसभा के। अगर आपसे सुप्रीम कोर्ट के सेक्रेटरी जनरल पूछ लिए जाएं तो वो कौन है? तो वो तो वो रहेंगे संजीव एस कालगोंकार। तो ये जो है ये ये सेक्रेटरी जनरल है सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के। तीनों ही इंपॉर्टेंट हैं। Who is the chairperson of National Human Rights Commission? तो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरुण कुमार मिश्रा। पूरा पुराना क्वेश्चन रहेगा, एग्जाम में अक्सर पूछा जाता है कि अरुण कुमार मिश्रा जो हैं ये नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन हैं। अगर और कमीशंस की बात करी जाए तो नेशनल कमीशन जो है माइनॉरिटीज़ के लिए, जो माइनॉरिटीज़ हैं उनके लिए जो कमीशन बनाई गई है उसको हेड कौन करता है? तो इकबाल सिंह लालपुरा जो हैं ये रहेंगे head national commission for minorities के। अगर आपसे शेड्यूल कास्ट की जो नेशनल कमीशन है उसका पूछा जाए हेड तो वो रहेंगे विजय संपला। अगर वुमेन्स की पूछी जाए कि वुमेन्स के ऊपर जो नेशनल कमीशन बनाई गई थी उसकी हेड कौन है तो वो रहेंगी रेखा शर्मा। और करंट टाइप का ही क्वेश्चन रहेगा कि इनका कार्यकाल जो है वो 3 साल के लिए बढ़ा दिया गया है, इसलिए ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगर शेड्यूल ट्राइब्स की आपसे पूछ ली जाए नेशनल कमीशन के चेयरमैन कौन है तो हर्ष चौहान रहेंगे। सेंट्रल विजिलेंस कमीशन के चेयरमैन कौन है तो सुरेश एन पटेल रहेंगे। एटॉमिक एनर्जी एजेंसी आपने सुना होगा तो एटॉमिक एनर्जी कमीशन भी होती है तो उसके चेयरमैन कौन है तो K N Vyas. K N Vyas atomic energy commission के चेयरमैन हैं।
Who is the chairman of the Securities and Exchange Board of India, जिसको कि सेबी के नाम से जाना जाता है। सेबी का काम क्या होता है? तो इंडिया में जितनी भी स्टॉक से रिलेटेड या म्यूचुअल फंड्स को जो रेगुलेट करता है वो करता है सेबी। तो पैसे का जो लेन देन होता है उससे related Security Exchange Board of India काम करता है और मेनली जो रेगुलेट करता है म्यूचुअल फंड्स को और स्टॉक्स को इंडिया में, वो काम होता है सेबी का। तो इसके चेयरमैन कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अजय त्यागी। अजय त्यागी करंट टाइम में चेयरमैन रहेंगे Securities and Exchange Board of India के। अगर कुछ और इंपॉर्टेंट जो इस तरीके की ऑर्गेनाइजेशंस हैं इंडिया में जो वर्क करती हैं, अगर उनके चेयरमैन की बात करी जाए तो fifteenth finance commissioner of India कौन है? तो आपका आंसर हो जाएगा N K Singh. RBI most important रहता है और आरबीआई भी काफ़ी रिलेटेड होता है, काफ़ी सारी चीज़ें आरबीआई से रिलेटेड होती हैं। तो आरबीआई के गवर्नर कौन है? तो वो जाएंगे शक्तिकांत दास। इनका भी जो टाइम पीरियड है, जो इनका कार्यकाल है, उसको बढ़ाया गया है और ये पहली बार हुआ है कि किसी आरबीआई गवर्नर का कार्यकाल जो है वो बढ़ाया गया हो। Insurance insurance regulatory and development authority, इसके कौन हेड रहेंगे? तो सुभाष चंद्र कुंटिया जो हैं ये हेड रहेंगे आईआरडीए के। आपने सिडबी नाम सुना होगा, सिडबी की फुल फॉर्म होती है Small Industries Development Bank of India. तो उसके हेड कौन है करंट टाइम में? तो शिवा सुब्रमण्यम रामन। शिवा सुब्रमण्यम रामन जो है ये सिडबी के करंट टाइम में हेड रहेंगे। अगर आपसे चेयरमैन और एमडी पूछे जाएं एग्जिम बैंक की, एग्जिम की फुल फॉर्म होती है Export Import Bank of India, तो Export Import Bank of India के हेड रहेंगे हर्ष भूपेंद्र भंगारी। हर्षा भूपेंद्र भंगारी जो है ये चेयरमैन भी हैं और एमडी भी हैं एग्जिम बैंक के, और यही सेम क्वेश्चन हमने पीछे भी डिस्कस करा था। National Bank for Agriculture and Rural Development, जिसको कि पॉपुलरली जाना जाता है नाबार्ड के नाम से, तो इसके हेड कौन है? तो गोविंद राजुलू चिंताला। गोविंद राजुलू चिंताला जो है ये नाबार्ड के करंट टाइम में चेयरमैन रहेंगे। Who is the chairperson of National Stock Exchange? तो एनएसई दो होते हैं एक्सचेंज, एक तो होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जिसको कि एनएसई बोला जाता है, और एक होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जिसको कि बीएसई बोला जाता है। तो एनएसई जो है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, उसके चेयरमैन कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जीसी चतुर्वेदी। जीसी से आपको पता ही है गिरीश चंद्र, गिरीश चंद्र चतुर्वेदी जो हैं ये नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के चेयरमैन रहेंगे। अगर इससे रिलेटेड और बात करी जाए तो एसबीआई की अगर बात करी जाए, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, उसके चेयरमैन हैं Dinesh Kumar Khara. Industrial Development Bank IDB, उसके चेयरमैन हैं Mahesh Kumar Jain. LIC Life Insurance Corporation M R Kumar. CBDT Central Board of Direct Taxes JB Mohapatra JB Mohapatra. Director General कौन है? आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के वी विद्यावती। वी विद्यावती जो है ये चेयरमैन है आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के director general. Telecom Regulatory Authority के चेयरमैन कौन है? PD Baghel. Indian Oil Corporation Limited के चेयरमैन कौन है? तो संजीव सिंह रहेंगे। अगर आपसे ऑयल इंडिया लिमिटेड की पूछी जाए तो उत्पल सिंह रहेंगे। ये सबके सभी के सभी क्वेश्चंस मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, एग्जाम्स के लिए आपसे पूछे जा सकते हैं।
Who is the current chief of the air staff? तो एयर स्टाफ जो एयरफोर्स है हमारी उसके चीफ कौन है, उसके हेड कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विवेक राम चौधरी। विवेक राम चौधरी जो हैं ये करंट टाइम में चीफ हैं हमारे एयर स्टाफ के। इस वीडियो में आपको कम टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन कवर कराने की कोशिश करी गई है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस तरीके के कंटेंट आपको डेली प्रोवाइड कराए जाते हैं हमारे चैनल पे। तो चीफ जो है एयर स्टाफ के एयरफोर्स के वो कौन है? विवेक राम चौधरी। ये भी एक नई अपॉइंटमेंट रहेगी। अगर डिफेंस से रिलेटेड और बात करी जाए, ये डिफेंस की एक फोर्स हो गई तो डिफेंस से रिलेटेड बात करी जाए तो आर्मी स्टाफ जो हमारी आर्मी है उसके चीफ कौन है? तो मनोज मुकुंद नरवने। मनोज मुकुंद नरवने जो है ये चीफ है आर्मी स्टाफ के। नेवल स्टाफ के चीफ कौन है? तो आर हरि कुमार नेवल स्टाफ के चीफ हैं। इंटेलिजेंस ब्यूरो जिसको कि आईबी के नाम से भी जाना जाता है उसके चीफ है अरविंद कुमार। सेक्रेटरी कौन है? रॉ के, रिसर्च एंड एनालिसिस विंग के, तो समांत गोयल रहेंगे। CBI central bureau of investigation के कौन है? तो सुबोध कुमार जायसवाल। डायरेक्टर जनरल कौन है? बीएसएफ बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के, तो हमारा आंसर हो जाएगा Pankaj Kumar Singh. CRPF, CRPF central reserve police force Kuldeep Singh. CISF, CISF को कौन, कौन है? सेंट्रल इंडस्ट्रियल सिक्योरिटी फोर्सेस के डायरेक्टर जनरल हैं Sheel Vardhan Singh. ITBP Indian Tibetan border police Sanjay Arora रहेंगे और एसएसबी सशस्त्र सीमा बल के भी रहेंगे संजय अरोड़ा। तो दोनों के ही संजय अरोड़ा करंट टाइम में डायरेक्टर जनरल रहेंगे। एनएसजी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के कौन है? M A Ganapathy. NIA national investigation agency के कुलदीप सिंह, तो कुलदीप सिंह है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के, इनके पास इसका एडिशनल चार्ज है। एनडीआरएफ के कौन है? तो S N Pradhan. S N Pradhan important रहेंगे, पीछे एग्जाम में पूछे गए थे, एनडीआरएफ के डायरेक्टर जनरल रहेंगे। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आप नीचे देख सकते हैं 600 प्लस क्वेश्चंस की एक हमारे द्वारा ई बुक लॉन्च करी गई है। ये जो ई बुक रहेगी जनवरी से लेकर जून 2021 तक के आपको Current Affair के क्वेश्चन इसमें प्रोवाइड कराए गए हैं। ये सिर्फ आपको ट्वेंटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इसके अलावा हमारी एक ई बुक है जो कि हमने आपको स्टार्टिंग में बताई थी, STATIC GK TOPICWISE, वो आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इसके अलावा हमारी एक तीसरी ई बुक रहेगी 2000 क्वेश्चंस की, जिसमें कि आपको जिसमें कि आपको चार टॉपिक्स में पाँच पाँच सौ क्वेश्चन, 2000 टोटल क्वेश्चंस कवर कराए गए हैं, वो आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। और एक आपको जुलाई से लेकर दिसंबर 2021 तक की Current Affair की ई बुक मिल जाएगी फिफ्टी नाइन रुपीज़ में। चारों ई बुक का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है। आप जो भी ई बुक को चाहें बाय करना, आप डिस्क्रिप्शन में जाके उसको बाय कर सकते हैं और चारों ही ई बुक आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी, तो आप एक बार ज़रूर उनको बाय करें, आपको हंड्रेड परसेंट एग्जाम में मदद मिलेगी। एक हमारी प्लेलिस्ट और रहेगी ऑल स्टैटिक gk टॉपिक के नाम से, उसमें सारे जितने भी टॉपिक्स होते हैं वो कवर करे जाते हैं, तो आप उस प्लेलिस्ट को भी देख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।